अच्छा बच्चों, आज हम जंतु ऊतक के बारे में अध्ययन करते हैं। जैसे हम सांस लेते हैं, जब हम अपनी छाती को गति को महसूस करते हैं। शरीर के ये अंग कैसे गति करते हैं, इसके लिए हमारे पास कुछ विशेष कोशिका होती हैं। इन्हें हम पेशी कोशिका कहते हैं। पेशी कोशिकाओं की सहायता से ये गति करते हैं। इन कोशिकाओं का फैलना और सिकुड़ना अंगों को गति प्रदान करता है। जब हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन गैस लेते हैं, कहाँ से आती है? ये फेफड़ों के द्वारा अवशोषित की जाती है और रक्त के साथ शरीर की सभी कोशिकाओं तक पहुँच जाती है। कोशिकाओं को ऑक्सीजन की आवश्यकता क्यों होती है? माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य इस प्रश्न के हल के लिए एक संकेत देता है, इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि रक्त अपने साथ विभिन्न पदार्थों को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर के ना जाता है। उदाहरण के लिए ये भोजन को, भोजन और ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है और शरीर के सभी भागों से अपशिष्ट जो पदार्थ बनते हैं उन्हें यकृत, वृक्क हैं तक उत्सर्जन के लिए पहुंचाता है। रक्त और पेशियां जो हैं दोनों ही हमारे शरीर में पाए जाने वाले ऊतकों के उदाहरण होते हैं और उनके कार्य के आधार पर हम विभिन्न प्रकार के जंतु ऊतकों के बारे में विचार कर सकते हैं, जैसे कि एपिथेलियम ऊतक है, संयोजी ऊतक है, पेशी ऊतक है और तंत्रिका ऊतक। रक्त भी एक संयोजी ऊतक का ही एक प्रकार है तथा पेशी हैं, ये पेशी ऊतक का उदाहरण होता है। तो उसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि एपिथेलियम ऊतक क्या होता है। जंतुओं के शरीर को ढकने या उनको बाहर से बाहर से इनकी सुरक्षा प्रदान करने वाले ऊतक जो हैं उन्हें कहते हैं एपिथेलियम ऊतक। एपिथेलियम शरीर के अंदर स्थित बहुत से अंगों और जो गुहिकाएं हैं उनको ढकते हैं। भिन्न भिन्न प्रकार के शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से अलग करने के लिए अवरोध का निर्माण करते हैं। मुंह है, त्वचा है, आहार नली है, रक्त वाहिनियां हैं, नली का स्तर है, फेफड़ों की कूपिकाएं हैं, वृक्क नली, ये सब एपिथेलियम ऊतक के ही बने होते हैं। एपिथेलियम ऊतक की कोशिका एक दूसरे से सटी होती हैं और ये एक अनवर्त परत का निर्माण करती हैं। एक अनवर्त परत का निर्माण करती हैं और इन परतों के बीच चिपकने वाला जो पदार्थ है वो कम होते हैं। कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान पाया जाता है और स्पष्टतः जो भी पदार्थ शरीर में प्रवेश करता है बाहर निकलता है, वह एपिथेलियम की किसी परत से होकर अवश्य गुजरता है, जिसके परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रकार की एपिथेलियम कोशिकाओं के बीच की जो पारगम्यता है शरीर और बाहर वातावरण के बीच में और शरीर के विभिन्न अंगों के बीच पदार्थों के आदान प्रदान में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
मुख्यतः एपिथेलियम को एक बाह्य रेशेदार आधार झिल्ली और उसके नीचे रहने वाले ऊतकों से अलग करने का भी कार्य करती है। तो ये चित्र है जिसमें दर्शाए अनुसार विभिन्न एपिथेलियम की संरचनाएँ जो हैं सब अलग अलग प्रकार की होती हैं और जो उनके कार्य के ऊपर डिपेंड करती हैं। कूपिका जहाँ पदार्थों का संवहन वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली सेलेक्टिव सेल मेम्ब्रेन के द्वारा होता है, वहाँ एक चपटी एपिथेलियम ऊतक की कोशिका भी होती है। सरल, इसको सरल सल्की एपिथेलियम भी कह देते हैं। अत्यधिक पतली है, चपटी होती है, कोमल अस्तर का निर्माण करती है और आहार नली और मुख का अस्तर सल्की एपिथेलियम से ढका होता है। शरीर का एक रक्षात्मक कवच अर्थात त्वचा इन्हीं सल्की एपिथेलियम की बनी होती हैं। त्वचा की जो एपिथेलियम कोशिका होती हैं, इनके कटने फटने से बचाने के लिए कई परतों के अंदर व्यवस्थित होती हैं। चूँकि ये कई परतों के पैटर्न में व्यवस्थित होती है, इसलिए इस एपिथेलियम को स्तरित सल्की एपिथेलियम भी कह देते हैं। जहाँ अवशोषण और स्राव होता है, जैसे आंत के भीतरी स्तर जो है, वहाँ लंबी एपिथेलियम की कोशिका पाई जाती हैं और ये स्तंभाकार एपिथेलियम एपिथेलियम अवरोध को पार करने में सहायता प्रदान करता है। श्वास नली में स्तंभाकार एपिथेलियम ऊतक में सीलिया पाए जाते हैं, पक्ष्माभ पाए जाते हैं, धागेनुमा संरचना है जो एपिथेलियम ऊतक की कोशिकाओं की सतह पर बाल जैसी रचना होती है। ये पक्ष्माभ जो है गति कर सकते हैं तथा इसको गति श्लेष्मा की आगे स्थानांतरित करके साफ करने में भी सहायता करते हैं। इस प्रकार एपिथेलियम को पक्ष्माभी स्तंभाकार एपिथेलियम भी कहते हैं। घनाकार एपिथेलियम वृक्कीय नली तथा लार ग्रंथि की नली के स्तर का निर्माण करता है, जहां उससे यांत्रिक सहारा प्रदान करता है। एपिथेलियम की कोशिकाएं प्राय ग्रंथि कोशिका के रूप में अतिरिक्त विशेष विशेषता अर्जित करती हैं, जो एपिथेलियम ऊतक की सतह पर पदार्थों का स्राव भी करती हैं। कभी-कभी एपिथेलियम ऊतक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ा होता है और ये बहुकोशिकीय ग्रंथि का निर्माण करता है। ये ग्रंथि एपिथेलियम कहलाती है। संयोजी ऊतक के बारे में कल अध्ययन करेंगे।